नमस्कार शिक्षार्थियों। नैदानिक एवं उपचारात्मक पोषण की इस व्याख्यान श्रृंखला में आपका पुनः स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे गर्भावस्था में आहार एवं पोषण। पहले व्याख्यान में हमने आहार नियोजन की मूल अवधारणाओं के बारे में पढ़ा था। अब हम जीवन की विभिन्न अवस्थाओं में इस आहार नियोजन को कैसे किया जा सकता है उसके बारे में जानेंगे। सर्वप्रथम यह जानते हैं कि गर्भावस्था वह क्या होती है। गर्भावस्था वह अवस्था होती है जिसमें स्त्री अपने प्रजनन काल में एक नए जीव का निर्माण अपने शरीर में करती है, जिससे उसके शरीर में कई उपापचयन संबंधी परिवर्तन होते हैं। देखा जाए तो पोषण की दृष्टि से यह अवस्था अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि गर्भावस्था के समय माता अपने शरीर में एक शिशु को पालती है। उसके बाद जन्म के बाद भी पूरी तरह वह माता पर ही पोषण के लिए आश्रित होता है। अपने प्रारंभिक जीवन में वह माता के दूध से ही पोषक तत्व प्राप्त करता है। इसलिए गर्भावस्था में भ्रूण के उचित विकास हेतु और उचित ढंग से प्रसव हेतु तथा प्रसव के बाद उचित पोषण हेतु शिशु को अच्छे से पोषण देने के लिए गर्भवती स्त्री के लिए संतुलित आहार लेना आवश्यक है। जन्म से पूर्व 40 सप्ताह अर्थात 9 माह तक शिशु माँ के गर्भ में विकसित होता है। तो गर्भवती माँ को आहार ऐसा लेना चाहिए जो पौष्टिक तत्वों से भरपूर हो, जिससे वह गर्भस्थ शिशु और अपनी उचित प्रकार से देखभाल कर सके। गर्भावस्था में भोज्य पदार्थों की मात्रा एवं गुणवत्ता दोनों में ही वृद्धि करनी होती है। तो गर्भ के दौरान संतुलित एवं पौष्टिक आहार लेने से गर्भस्थ शिशु की समुचित वृद्धि एवं विकास होता है। गर्भावस्था को हम तीन भागों में बांट सकते हैं। पहली है डिम्ब अवस्था, जिसे पीरियड ऑफ ओवम भी कहते हैं। इसमें गर्भाधान से दो सप्ताह तक यह अवस्था होती है। फिर शुरू होती है भ्रूणावस्था, जिसे पीरियड ऑफ एम्ब्रियो कहते हैं। यह पंद्रह दिन से दो माह तक होती है। तत्पश्चात पीरियड ऑफ फीटस अर्थात गर्भस्थ शिशु की अवस्था शुरू होती है, जो तीसरे माह से शिशु के जन्म तक होती है। अब हम बात करेंगे गर्भावस्था में शारीरिक परिवर्तनों के बारे में। गर्भावस्था के दौरान स्त्री के शरीर में अनेक परिवर्तन होते हैं जो शारीरिक, रासायनिक और हार्मोन संबंधी होते हैं। पहला होता है वजन में वृद्धि। आपने देखा होगा कि गर्भावस्था में एक स्त्री धीरे धीरे वज़न बढ़ता है उसका, जो पहले तीन महीने में नहीं के बराबर होती है। कई स्त्रियों में यह वृद्धि नहीं होती है, उसके उलट वज़न में कमी देखी जाती है, क्योंकि इस प्रथम तीन माह की अवधि में गर्भवती स्त्री को हार्मोनल चेंजेस के कारण और शरीर में होने वाले चयापचयी परिवर्तनों के कारण उल्टी होना, जी मचलाना, इस तरह की शिकायत होती है। भूख में थोड़ा परिवर्तन होता है, कम लगती है, नहीं लगती है, तो इसलिए प्रथम तीन माह में यह वृद्धि नहीं के बराबर होती है और उसके बाद चौथे माह से यह वृद्धि वज़न में प्रति सप्ताह एक से दो पौंड अर्थात लगभग साढ़े चार सौ से नौ सौ ग्राम तक देखी जाती है हर हफ़्ते। और उसके बाद जब तक शिशु जन्म होता है तब तक गर्भवती मात्रा के शरीर की वज़न में 10 से 12.5 किलोग्राम तक वृद्धि हो जाती है। यह वृद्धि रक्त की मात्रा बढ़ने, वसा की मात्रा बढ़ने, गर्भाशय के आकार में परिवर्तन के कारण, गर्भनाल के कारण और गर्भ तरल यानी एमनियोटिक फ्लूइड में वृद्धि के कारण होती है। अदर अगर माता कुपोषण का शिकार होती है तो वज़न या तो बहुत ज़्यादा बढ़ता है या बहुत ज़्यादा कम हो जाता है तो दोनों ही स्त्रियाँ गर्भवती स्त्री और गर्भवती शिशु के लिए हानिकारक होती हैं, क्योंकि कम वज़न अगर माता का हो गर्भावस्था में तो शिशु का विकास और वृद्धि बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है। शिशु की गर्भ, गर्भावस्था में शिशु के विकास में बहुत ज़्यादा विपरीत असर पड़ता है, शिशु की मृत्यु तक हो सकती है। और अगर गर्भवती स्त्री का वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ जाए गर्भावस्था में तो प्रसव में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है तथा शिशु का वज़न भी ज़्यादा बढ़ता है। इस तालिका में आप देख सकते हैं कि कैसे सप्ताह विभिन्न गर्भावस्था के विभिन्न सप्ताहों में भ्रूण का वज़न किस प्रकार बढ़ता है और माता के वज़न में उसके अनुरूप किस प्रकार वृद्धि होती है। फिर हम बात करेंगे उपापचयात्मक परिवर्तनों की। यह परिवर्तन जो शरीर में चयापचयी परिवर्तन होते हैं, जिसको हम मेटाबॉलिक चेंजेस कहते हैं, वह शरीर के क्षेत्रफल और वज़न के हिसाब से होते हैं। अलग अलग गर्भवती स्त्रियों में अलग अलग होते हैं। और भ्रूण का वृद्धि और विकास होने के कारण गर्भवती स्त्री की चयापचयी दर जो होती है वो पहले तीन महीनों में पाँच प्रतिशत तक बढ़ जाती है और आगे आने वाले महीनों में यह बारह प्रतिशत तक देखी जाती है बढ़ी हुई। इसके बढ़ने के प्रमुख कारण होते हैं जैसे गर्भाशय की वृद्धि, गर्भ शिशु द्वारा अधिक पोषण और ऑक्सीजन की मांग। फिर हम बात करेंगे हार्मोन्स में परिवर्तन की। भ्रूण के विकास के लिए प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का स्तर बढ़ जाता है, जिससे पाचन संबंधी कई सारे विकार उत्पन्न होते हैं, जैसे पेट में जलन होना। एस्ट्रोजन का हार्मोन बढ़ता है जो स्तन की ग्रंथियों में दुग्ध निर्माण को के लिए उनको उत्तेजित करता है। गर्भनाल के हार्मोन बढ़ने से प्रजनन अंगों की कोशिकाओं की मात्रा में वृद्धि होती है और स्तनों का आकार बढ़ जाता है। थायराइड ग्रंथि का भी आकार बढ़ जाता है, इसलिए गर्भावस्था में आयोडीन की अतिरिक्त मात्रा की आवश्यकता गर्भ गर्भवती स्त्री को होती है। मूत्र नलिकाओं में परिवर्तन देखा जाता है। रक्त परिसंचरण गुर्दों की ओर अधिक होने लगता है, जिससे उन्हें अत्यधिक कार्य करना पड़ता है। इस अवस्था में ग्लूकोज का अवशोषण कम हो जाता है, जिससे मूत्र में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है और गर्भवती स्त्री में मधुमेह की समस्या उत्पन्न हो जाती है, जिसे जेस्टेशनल डायबिटीज़ भी कहते हैं। यह समस्या गर्भावस्था खत्म होने के बाद स्वतः ही समाप्त हो जाती है।
गर्भावस्था में गर्भाशय का आकार बढ़ता है, जिससे मूत्राशय पर भार पड़ता है और मूत्र उत्सर्जन की क्रिया में भी वृद्धि हो जाती है। त्वचा में भी परिवर्तन देखे जाते हैं। गर्भवती स्त्री के गाल, नाक, ऊपरी होंठ, ललाट तथा गर्दन पर भूरे रंग के धब्बे हो जाते हैं। आँखों के नीचे की त्वचा भी काली हो जाती है। ऐसा रक्त में मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन के कारण होता है। स्तन की त्वचा में भी परिवर्तन हो जाता है। पेट की त्वचा में खिंचाव होना देखा जाता है, जिससे लंबी लंबी धारियाँ दिखाई देती हैं। और गर्भावस्था में स्वेट ग्लैंड्स, स्वेद ग्रंथि जो होती है, इनकी क्रियाशीलता भी बढ़ जाती है, जिससे शरीर से पसीना अधिक निकलता है। श्वसन संबंधी परिवर्तन भी देखे जाते हैं प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के बढ़ने से। जैसे जैसे गर्भावस्था आगे बढ़ती है, प्रसव का समय नज़दीक आना जा, आता जाता है वैसे ही श्वसन दर बढ़ती है, जिससे माता को सांस लेने में थोड़ी दिक्कत महसूस होती है। गर्भाशय का आकार बढ़ जाता है, जिससे श्वसन क्रिया में बाधा उत्पन्न होती है और गर्भवती स्त्री अगर यदि तेज़ चले तो हाँफने लगती है। पेशियों व कंकाल तंत्र में भी परिवर्तन आता है। पेशियों व कंकाल तंत्र में भी परिवर्तन देखा जाता है। गर्भावस्था में गर्भाशय का आकार बढ़ने के कारण शरीर का संतुलन बिगड़ जाता है, जिससे पीठ व कमर में दर्द बना रहता है। आमाशय की पेशियाँ भी ढीली होकर नरम हो जाती हैं। मलाशय की पेशियों के दबने से कब्ज व मूत्राशय पर दबाव पड़ने से बार बार मूत्र त्यागने की इच्छा होती है। रक्त परिसंचरण में परिवर्तन देखा जाता है। गर्भावस्था में शरीर में रक्त की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे हृदय को अधिक कार्य करना पड़ता है। पूर्व की मात्रा रक्त की पूर्व की अपेक्षा रक्त की मात्रा तीस प्रतिशत तक बढ़ती है, जिससे रक्त में हीमोग्लोबिन का कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाता है। रक्तचाप बढ़ने लगता है, जिससे पैरों व टखनों में सूजन उत्पन्न हो जाती है और यदि रक्तचाप बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो गर्भवती स्त्री को बेहोशी की स्थिति भी हो सकती है, जिसे एक्लेम्पसिया या गर्भाक्षेप कहते हैं। यह बहुत जानलेवा सिद्ध हो सकता है स्त्री एवं शिशु के लिए। इसलिए समय पर अगर यह स्थिति को डायग्नोस कर लिया जाता है और यदि देखा जाए कि गर्भवती स्त्री हाई बीपी या रक्तचाप उच्च रक्त, रक्तचाप से ग्रसित है तो डॉक्टर की सलाह अवश्य लेनी चाहिए। नाड़ी संस्थान में परिवर्तन देखे जाते हैं। गर्भावस्था में गर्भवती स्त्री को नाड़ी संस्थान में परिवर्तन के कारण नींद कम आती है, स्वभाव में चिड़चिड़ापन आने लगता है, सुस्ती व आलस्य के कारण वह अधिक से अधिक समय तक विश्राम करना चाहती है। किसी विशेष वस्तु को खाने के प्रति चाह होती है, किसी विशेष वस्तु से घृणा हो सकती है। मानसिक तनाव, भय, चिंता, सिरदर्द आदि समस्याएँ गर्भवती स्त्री में देखी जाती हैं।
पेट की दीवारों में यानी उदर की दीवारों में परिवर्तन देखा जाता है, जिसके कारण पेशियों में वृद्धि होती है, गर्भाशय में वृद्धि और विकास हेतु स्थान सुलभ होता है। उदर की दीवार फैलकर गर्भस्थ शिशु के बढ़ते आकार के कारण उदर को बढ़ने में मदद मिलती है। प्रसव के कारण भी यह फैली रहती है, जिसके कारण त्वचा के लचीले तंतु फट जाते हैं और पेट पर लंबी धारीदार निशान पड़ जाते हैं। इस अवस्था में कमर का निचला हिस्सा जोड़ों के स्नायु ढीले व नर्म हो जाते हैं। विजाइना, सर्विक्स और यूट्रस में भी परिवर्तन देखे जाते हैं, क्योंकि ये सभी अंग गर्भावस्था से संबंधित हैं। तो हार्मोनल प्रभाव के कारण योनि मार्ग की श्लेष्मिक झिल्ली मोटी हो जाती है, शिराएँ फूल जाती हैं, गर्भाशय की दीवार के आकार में परिवर्तन हो जाता है, पे, पेशियाँ लचीली होकर ढीली हो जाती हैं और रक्त की कोशिकाओं का जाल बढ़ने के कारण यह सूजा हुआ सा प्रतीत होता है। प्रसव में आसानी हो इसलिए यह सब बदलाव देखे जाते हैं। गर्भाशय के आकार में परिवर्तन हो जाता है। पूर्व की स्थिति की अपेक्षा गर्भाशय की लंबाई में 12 से 15 गुना तक वृद्धि हो जाती है और गर्भाशय का भकार भार 50 ग्राम से 950 ग्राम तक बढ़ जाता है। छठे माह तक गर्भाशय का ऊपरी भाग नाभि के ऊपर पहुँच जाता है तथा नौवें माह तक अपनी उच्चतम सीमा तक पहुंचकर निचली पसलियों तक पहुँच जाता है। कुछ अन्य परिवर्तन भी गर्भावस्था में देखे जाते हैं, जैसे बाइल और कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा निर्माण होता है इनका, इसलिए यकृत को अत्यधिक कार्य करना पड़ता है, इससे भोजन का पाचन भी प्रभावित होता है और इसी अवस्था में भ्रूण यकृत में लौह तत्व भी संग्रहित करता है। इसीलिए जब शिशु पैदा होता है तो शुरू के चार से पाँच माह तक उसको लौह तत्व की कमी नहीं होती, क्योंकि उसके शरीर में ही इतना ज़्यादा लौह तत्व संचरित रहता है। अब हम बात करेंगे गर्भावस्था गर्भावस्था में पौष्टिक तत्वों की आवश्यकता के बारे में। पहला है ऊर्जा। जैसे कि आप जानते हैं, गर्भवती स्त्री अपने शरीर में एक शिशु को पालती है तो इसलिए ऊर्जा की मांग बढ़ जाती है। गर्भावस्था में स्त्री के वजन और शरीर के आकार दोनों में ही वृद्धि होती है, चयापचय दर बढ़ जाती है और इससे ऊर्जा की मांग बढ़ जाती है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ने गर्भावस्था में 300 किलो कैलोरी अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता अनुशंसित की है। अतिरिक्त ऊर्जा का मतलब है जो सीडेंट्री, मॉडरेट और हैवी वर्कर्स के लिए जो अनुशंसित मात्रा है ऊर्जा की, उसके अतिरिक्त 300 किलो कैलोरी। प्रोटीन, सामान्य से अधिक प्रोटीन की आवश्यकता होती है गर्भवती स्त्री को, क्योंकि गर्भस्थ शिशु के शरीर का निर्माण होता है, शरीर में ऊतकों की टूट फूट की मरम्मत होती है, नए तंतुओं का निर्माण होता है। और आईसीएमआर ने गर्भवती स्त्री के लिए 23 ग्राम अतिरिक्त प्रोटीन की मात्रा प्रस्तावित की है, जिसमें प्रोटीन के उत्तम स्रोत लिए जाने चाहिए, जैसे दूध, दूध से बने पदार्थ, पनीर, मांस, मछली, अंडा और दालों में सोयाबीन। वैसे सभी दालें प्रोटीन की अच्छी मात्रा होती है दालों में, पर सोयाबीन बहुत अच्छा सोर्स है प्रोटीन का। सूखे मेवे इत्यादि द्वारा लिया जा सकता है।
वसा की बात करें तो गर्भवती स्त्री को प्रतिदिन 30 ग्राम वसा की मात्रा लेनी चाहिए। बहुत ज़्यादा वसा की मात्रा की आवश्यकता गर्भवती स्त्री को नहीं होती है क्योंकि ज़्यादा वसा लेने से मोटापा बढ़ता है और मोटापा सुरक्षित और आसान प्रसव के में बाधा उत्पन्न करता है। संतृप्त वसा कम लेनी चाहिए या बचना चाहिए लेने से, जैसे डालडा, वनस्पति। असंतृप्त वसा का उपयोग बेहतर होता है, जो वनस्पति तेलों द्वारा लिया जा सकता है। कैल्शियम बहुत ज़रूरी है गर्भवती स्त्री के लिए क्योंकि इस समय शिशु की हड्डियों का, दांतों का विकास होता है। संपूर्ण भ्रूण के शरीर में लगभग 25 से 30 ग्राम कैल्शियम होता है, जिसमें से ज़्यादातर वह गर्भावस्था की तीसरी तिमाही अर्थात थर्ड ट्राइमेस्टर, यानी जो अंतिम छः से नौ महीने होते हैं, उसमें संग्रहित करता है। इसलिए गर्भवती स्त्री की कैल्शियम की आवश्यकता बढ़ जाती है। प्रतिदिन गर्भवती स्त्री को 1.2 मिलीग्राम कैल्शियम आहार के माध्यम से लेना चाहिए, जिसमें वह दूध, पनीर, दही, छाछ, खीर, दूध से बने व्यंजन और सूखे मेवे, तिल आदि ले सकती है। लौह लवण बहुत ज़रूरी है। गर्भवती स्त्री के शरीर में रक्त में हीमोग्लोबिन के निर्माण के लिए लौह लवण आवश्यक होता है। जैसे हमने पहले बताया कि रक्त की मात्रा बढ़ती है, इसलिए हीमोग्लोबिन का कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाता है, जिसके लिए लौह लवण ज़रूरी है। और इसी अवस्था में शिशु अपने शरीर में लौह तत्व को संग्रहित करता है यकृत में, तो इसलिए भी गर्भवती स्त्री का लौह तत्व को ज़्यादा लेना, उचित मात्रा में लेना आवश्यक हो जाता है। आपने देखा होगा कि अस्पताल में डॉक्टर्स भी इस इस अवस्था में गर्भवती स्त्री को आयरन और फोलिक एसिड की टैबलेट्स देते हैं। और अगर माता के शरीर में लौह लवण की कमी हो जाए तो उसे अनीमिया हो सकता है, जिसे हम रक्ताल्पता भी कहते हैं, जो बहुत हानिकारक हो सकता है। इसलिए गर्भवती स्त्री को प्रतिदिन 35 मिलीग्राम लौह लवण आहारी माध्यम से लेना चाहिए। हरी पत्तेदार सब्जियां, यकृत, केला, गुड़, पालक, बथुआ, अंडे की जर्दी आदि खाद्य पदार्थ लिए जा सकते हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली एक बात और है कि सिर्फ आहार में लौह तत्व अधिक लेना ही आवश्यक नहीं है, इस लौह तत्व का अवशोषण भी बहुत ज़्यादा आवश्यक है, जिसके लिए विटामिन सी भी अधिक मात्रा में लेना चाहिए, जिसके लिए खट्टे फलों का समावेश आहार में करना चाहिए। आयोडीन की आवश्यकता बढ़ जाती है गर्भवती स्त्री की, क्योंकि आधारीय चयापचयी दर यानी कि बेसल मेटाबॉलिक रेट गर्भवती स्त्री में बढ़ जाता है, इसलिए गर्भवती स्त्री को आयोडीन युक्त नमक का सेवन करना चाहिए। जिंक की बात करें तो जिंक स्वस्थ गर्भावस्था के लिए आवश्यक है। इसकी कमी से गर्भपात हो सकता है या शिशु के मानसिक रूप से विकलांग होने की संभावना बढ़ सकती है। तो गर्भवती स्त्री को 12 मिलीग्राम जिंक प्रतिदिन लेना चाहिए, जिसके लिए एक संतुलित आहार आवश्यक है। विटामिन ए होना चाहिए पर्याप्त गर्भावस्था के समय। तो गर्भावस्था में 800 माइक्रोग्राम विटामिन ए के प्रतिदिन आवश्यकता होती है। सभी प्रकार के पीले फल जैसे पपीता, आम, गाजर, कद्दू, हरी पत्तेदार सब्जियां आदि विटामिन ए के अच्छे स्रोत हैं।
विटामिन सी, शरीर में प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए विटामिन सी आवश्यक है और शिशु के विकास के लिए भी आवश्यक है क्योंकि यह कोलेजन का निर्माण करता है जो विभिन्न कोशिकाओं और ऊतकों को जोड़ने का काम करता है, जैसे अस्थि, दांत आदि। तो गर्भवती स्त्री को प्रतिदिन 60 मिलीग्राम विटामिन सी की आवश्यकता होती है और जैसे मैंने पहले बताया यह लौह तत्व के अवशोषण के लिए भी आवश्यक है। आहार में खट्टे फल, रसदार फल, ताज़ी सब्जियाँ और नींबू, आंवला, संतरा, मौसमी आदि को आहार में शामिल किया जा सकता है विटामिन सी के लिए। बी विटामिन्स में थायमिन ज़रूरी है, पॉइंट टू मिलीग्राम अतिरिक्त मात्रा। साबुत अनाज और शुष्क खमीर में यह बहुतायत में पाया जाता है। इसके लिए दालें, हरी सब्जियां, फल, सूखे मेवे, मांस, मछली, यकृत, मूंगफली आदि लिए जा सकते हैं। राइबोफ्लेविन भी बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए पॉइंट थ्री मिलीग्राम अतिरिक्त मात्रा प्रस्तावित की गई है। इसके अच्छे स्रोत हैं चोकर सहित गेहूं का आटा, खमीर, दूध, पनीर, यकृत, अंडा, सूखे मटर, सोयाबीन, अंकुरित चना आदि। नियासिन भी ज़रूरी है, जो तीन मिलीग्राम अतिरिक्त लेना चाहिए गर्भावस्था में। इसकी पूर्ति के लिए दूध एवं दुग्ध उत्पादों को भोजन में अच्छी तरह शामिल करना चाहिए। विटामिन बी सिक्स या पिरिडॉक्सिन 2.5 मिलीग्राम लेना चाहिए, जिसकी कमी से त्वचा संबंधी रोग हो सकता है। इसके लिए साबुत अनाज, अंडे, गहरी हरी पत्तेदार सब्जियां, सोयाबीन आदि को आहार में शामिल किया जा सकता है। विटामिन बी ट्वेल्व या साइनोकोबालामिन लिया जाना आवश्यक है, जो पॉइंट वन जो 1.2 माइक्रोग्राम प्रतिदिन आवश्यक होता है। इसके लिए दूध, दही, अंडा, मांस, मछली, यकृत, पनीर, छाछ आदि का सेवन करना चाहिए। फोलिक अम्ल भी आवश्यक है रक्त की अतिरिक्त आवश्यकता के कारण, इसलिए इसकी आवश्यकता 500 मिलीग्राम सॉरी पाँच पाँच सौ माइक्रोग्राम प्रतिदिन हो जाती है। फोलिक अम्ल शिशु के मानसिक विकास के लिए भी बहुत ज़रूरी है। इसकी कमी से शिशु में कई सारे रोग हो सकते हैं, जैसे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट और तंत्रिका तंत्र संबंधी कई सारे अन्य रोग। हरी पत्तेदार सब्जियां, फलियां, मूंगफली, ताज़े फल, फलों का रस, साबुत अनाज, यकृत, अंडे, ये अच्छे सोर्स हैं फोलिक अम्ल के, फोलिक एसिड के, और इनको आहार में अवश्य लेना चाहिए। जल एवं तरल पदार्थ बहुत ज़्यादा आवश्यक हैं। गर्भवती स्त्री को कम से कम डेढ़ से दो लीटर पानी पीना चाहिए और फलों का रस, सूप, शरबत, छाछ आदि भी दैनिक आहार में सम्मिलित करने चाहिए। आहारीय रेशा भी आवश्यक है, क्योंकि देखा जाता है प्रायः गर्भवती स्त्री को कब्ज़ की समस्या होती है, इसलिए साबुत अनाज, छिलकेदार फल, अंकुरित अनाज, हरी पत्तेदार सब्जियां, ये सब आहार में लेने चाहिए। कैफ़ीन की बात करें तो गर्भावस्था में अत्यधिक कैफ़ीन युक्त पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए, जैसे चाय, कॉफ़ी, कोला, कोको।
इससे कैफ़ीन के अधिक सेवन से गर्भपात में गर्भपात हो सकता है या समय से पूर्व प्रसव हो सकता है। धूम्रपान बिल्कुल नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें कई सारे हानिकारक तत्व होते हैं जो गर्भनाल में असमानताएँ या भ्रूण को नुकसान पहुँचा सकते हैं। इससे भ्रूण को ऑक्सीजन कम मिलती है, समय से पहले प्रसव हो सकता है, मानसिक विकलांगता हो सकती है। मद्यपान भी नहीं करना चाहिए गर्भावस्था के समय, जिससे इसके कारण भ्रूण में अनेक असमानताएँ विकृतियाँ हो जाती हैं, जैसे मानसिक विकलांगता, आँखों और नाक में विकृतियाँ, पोषक तत्वों की कमी या उनसे उत्पन्न अन्य समस्याएँ। गर्भावस्था में आहार नियोजन हेतु कुछ महत्वपूर्ण सुझाव हैं। जैसे माता एवं भ्रूण के अच्छे स्वास्थ्य के लिए निर्माणात्मक और सुरक्षात्मक खाद्य पदार्थों जैसे प्रोटीन और विटामिन और मिनरल युक्त खाद्य पदार्थों को प्राथमिकता देनी चाहिए, ऊर्जादायक और वसायुक्त खाद्य पदार्थों की अपेक्षा। आहार में विभिन्नता होनी चाहिए और परिवर्तन करना चाहिए, जिससे कि गर्भवती स्त्री को एक संतुलित आहार मिल पाए और सभी प्रकार के पोषक तत्व उचित मात्रा में मिल पाए। जल बहुत महत्वपूर्ण है आहार में, इसकी उचित मात्रा लेनी चाहिए और तनाव ग्रसित नहीं होना चाहिए, मानसिक स्थिति प्रसन्न चित्त और चिंता रहित होनी चाहिए। भोजन पकाने के ऐसे तरीकों का इस्तेमाल करना चाहिए जिसमें पोषक तत्वों की न्यूनतम क्षति हो। रात्रि में सोने से पहले दो तीन घंटे पूर्व अवश्य कर लेना चाहिए भोजन। भोजन करने के तुरंत बाद सोना नहीं चाहिए। प्रतिदिन के आहार में हरी पत्तेदार सब्जियाँ, अंकुरित दालें, अनाज, दूध से बने खाद्य पदार्थ, दूध, उत्तम कोटि के प्रोटीन युक्त खाद्य जैसे अंडे, मौसमी फल, चोकर सहित आटे की रोटी, छिलके सहित दाल, रेशेदार भोज्य पदार्थ आदि सम्मिलित करने चाहिए। बासी भोजन या अधिक मिर्च मसालेदार भोजन नहीं खाना चाहिए, गरिष्ठ भोजन नहीं खाना चाहिए क्योंकि इनसे अपच हो सकती है, जिससे पाचन संबंधी गड़बड़ियाँ हो सकती हैं। आयोडीन की पूर्ति हेतु आयोडीन युक्त नमक का ही प्रयोग करना चाहिए, परंतु नमक का सेवन संतुलित मात्रा में ही या कम मात्रा में करना चाहिए क्योंकि रक्तचाप का खतरा भी गर्भवती स्त्री को रहता है। पॉलिश रहित दाल व चावल का प्रयोग करना चाहिए और गर्भवती स्त्री को दिन भर में एक दो बार भरपेट भोजन करना के स्थान पर पाँच से छः बार थोड़ा थोड़ा भोजन करना चाहिए। इससे पाचन संबंधी समस्याएँ नहीं होती और पोषक तत्व भी उचित मात्रा में शरीर में पहुँचते हैं और संपूर्ण दिन का भोजन हल्का और रुचिपूर्ण होना चाहिए। अब हम एक दिन का आहार तालिका उदाहरण के तौर पर ले सकते हैं, जिसमें आप इस आहार तालिका का रेफरेंस ले सकते हैं, जिसमें आप देखें कि सुबह से लेकर शाम तक अलग-अलग समय में आहार को विभाजित किया गया है और जिसमें हर प्रकार के पोषक तत्व का ध्यान दिया गया है। आप इससे देखकर एक गर्भवती स्त्री के लिए आहार नियोजन कर सकते हैं और प्रयोगात्मक कार्य में हम इसके बारे में और अधिक चर्चा करेंगे। धन्यवाद।